5G मामले में जूही चावला को होशियारी करनी पड़ी भारी। जूही चावला ने सरकार से एक सवाल उठाया था कि 5G जो आप ला रहे हैं हमारे देश में, मैंने सुना है या रिपोर्ट्स और रिसर्च कहती है कि 5G नुकसान देता है बच्चों के लिए और ह्यूमन बींग्स के लिए और जानवरों के लिए भी। उसके जो रेडिएशंस आते हैं वो काफ़ी हाई इंटेंसिटी वाले होते हैं और इससे लंबे समय में आपको दिमागी बीमारी या फिजिकल प्रॉब्लम्स हो सकती है। जूही चावला ने एक पिटीशन फाइल की थी कोर्ट में, जिसमें जूही चावला ने कहा था कि हम चाहते हैं कि सरकार बस ये लिख के दे दे कि 5G से ऐसा कुछ नहीं होता है, हम और कुछ नहीं चाहते। लेकिन ये पूरा मामला जूही चावला पर ही उल्टा पड़ा। सरकार ने इस केस को जीता, जिसके बाद कोर्ट की तरफ से जूही चावला पर 20 लाख रुपए का हर्जाना लगाया गया कोर्ट का टाइम वेस्ट करने के लिए, इन फालतू बातों पर बहस करवाने के लिए। जूही चावला को लंबे समय से कोर्ट की तरफ से ये आदेश जारी कर दिए गए हैं, लेकिन अब तक जूही चावला ने ये 20 लाख रुपए जमा ही नहीं करवाए हैं। इसी बीच अब जूही चावला ने एक रिक्वेस्ट दी है, जिसमें उन्होंने इस जुर्माने को माफ करने की रिक्वेस्ट रखी है। अब कोर्ट ने जूही चावला के इस मामले पर सुनवाई की है। कोर्ट ने कहा है कि हम इस 20 लाख रुपए को घटाकर 2 लाख रुपए कर देंगे, लेकिन इसके लिए एक शर्त है, आपको समाज के लिए कुछ अच्छा काम करना पड़ेगा, ऐसा काम जिससे समाज की मदद हो। समाज की भलाई के लिए कुछ काम करने हैं जिसमें दिल्ली सरकार द्वारा ऑर्गेनाइज कुछ Events का भी हिस्सा बनना पड़ सकता है। कोर्ट ने अपना फैसला सुनाते हुए कहा कि जूही चावला का ये हर्जाना घटाकर 2 लाख कर दिया जाएगा, लेकिन जूही चावला जो कि एक पॉपुलर एक्ट्रेस है, उन्हें समाज के लिए कुछ कार्यक्रमों का हिस्सा बनना पड़ेगा और उनके हितों में काम करना पड़ेगा। इस शर्त पर ही उनका ये जुर्माना कम किया जाएगा। तो इस तरीके से जूही चावला बुरी फंसी, 5G तो रुका नहीं और खुद के ऊपर ये काम और आ गया जो अब उन्हें बिना किसी पैसे के करना है। जहां सेलिब्रिटीज़ अपनी कुछ ही मिनटों की अपेयरेंस के लिए लाखों रुपए चार्ज करते हैं, वहीं जूही चावला को अब ये काम सिर्फ free में करना होगा।